ख़बरों में बने रहने के लिए डिन्यू सब्सक्राइब करें हर ख़बर की अपडेट सबसे पहले बाने के लिए वह लाइजेंगे लाइज लोग और आइटी बीपी के 45 जबान मिले कोरणा पॉजिटिव दिल्ली में भारत तिबत सीमा पुलिस के 45 जबानों के कोरणा अनुसंदान और स्थों अनुसंदान और रेफरल अस्पटाल में अश्बारतिय अन्यके अंन्य मरुजुकि रिपोर्ट का अभी इंतजार है कि सभी लोग भारतिय अस्पटाल के कैंसर विवाग में बढ़ती किये गए थे इन 24 लोगों में सेवारत और सेवा निवर्थ शन्य कर्मियों और उनके आश्रित सामिल हैं फिलाल इन मरीजों को दिल्ली केंट के बेश अस्पताल में इस्थांतरित कर दिया गए कोरोना वाइरस का कैर इस वक्त पूरी दुनिया में है चमकादड़ों इंसानों और पुत्ते विल्यों से तो कोरोना संक्रमित की बात आपने सुनी होगी लेकिन अब एक अफिरिकी देश में बक्री और फल कोरोना संक्रमित पाए गया है इस देश का नाम है तंजानिया महणमा फुली ने टेस्ड किट खराब होने की बात कहते हुए सेना को टेस्ट किट की जाच करने के आदेश दिया दरसल तंजानिया में बक्री पॉपाफल और भेड के अगये थे सेंप्लों को जाच के लिए तंजानिया की लेबरेटरी में बेज आ गया बक्र sa कोरोना मामारी की वज़े से देश में हुई लॉकडान ने सबसे ज्यादा फजियत मजदूरों और कामगारों की कर दिया देश के अलग-अलग राज्यों में हजारों मजदूर फशे होई हैं वे अपने घर लोटने का इंतिजाद कर रहे हैं कई मजदूरों को तो लॉकडाउन की वज़े से दोवक्त की रोटी के भी लाले पड़ गए हैं हालाकि मजदूरों की समश्या को देखते हुए केंद्र सरकार ने कुछ दिन पहले 6 स्पेशल स्रमिक ट्रेने चलाई थी लेकिन अब तेलांगना राज्जिय सरकार ने अपने यहां फ़से मजदूरों को उनके गाउं तक पहुचाने के लिए एक हपते तक रोजाना चालिश त्रेने चलाने का निड़नली आये वेस्बिक महामारी के कारण देश वापी लोगडाउन को केंद्र सरकार ने 17 मही तक बढ़ा दिया है लोगडाउन का असार भारती अर्थ ब्यवस्ताफर भी पढ़ रहा है ऐसे में रिजर्व बैंक भी अब बैंकों के करण की वापसी पर लगाएगे रोक की अबदी को तीन महा और बढ़ाने पर विचार कर रहा है केंद्रे बैंक ने कोरोना महमारी को नियंत्रित करने के लिए लगाएगे लोगडाउन से प्रभावित लोगों की मदद के लिए उन्हें तीन महा तक बैंक करण की किस्त चुकाने में छूट दी है बता दे कि यह चूट 31 मई तक के लिए दी गई थी इधर सूत्रों का कहना है कि अब जबकि सरकार ने लोगडाउन की अबदी को 17 मई तक वड़ा दिया है तब यह माना जा रहा है कि करण किस्तों के भूगतान में छूट की अबदी को भी और आगे बढ़ा जाने पर विचार किया जा रहा है कोरणा बारस संकट के वीच जल्दी किसानों के लिए एक खुशकबरी आ सकती है प्रदान मंतरी किसान सम्मान ने दी योजना के तहट किसानों को दी जाने वाली रासी में बढ़ोत्री हो सकती है आपको बता दे कि किसानों की इस्तिती को दुरुस्त करने के लिए केंद सरकार द्वारा 6-6,000 रुपे की सालाना मदद दी जाती है लेकिन अब ये खबर आ रही है इस योजना के अंतरगत अब सालाना 24,000 रुपे मिल सकते हैं दरसल देशबर में कोरणा महमारी के कारण लोकडाउन लागू है लोकडाउन के कारण किसान सबसे अधिक प्रभावित होए है ऐसे में सरकार द्वारा दी जाने वाली राशी उनकी इस्तिती को सुधारने के लिए काफिक ऐसा कहना है भारतिय किसान यूनियन की माने तो लोकडाउन संकट में किसानों की फसल वरवादे हो गई है उनके पास जीवी का चलाने और आने वाले समय में फसल की बुवाई में आर्थिक संकट का सामना करना पठा है ऐसे में भारतिय किसान यूनियन ने अंदाताओं को 24,000 रुपिय दिये जाने की मांग की है यदि सरकार दोरा किसान यूनियन की बात माने ली जाती है तो किसानों के लिए एक बड़ी मदद साबित हो सकती है और अब खबर जरा हटके जामिया मीलिया इसलामिया की छात्र नेता सूफरा जर्गर दिली दंगों के मामले में तिहार जेल में बंद है लेकिन अभी भी वो लगातार खबरों में बने हुए है दरसल सूफरा जर्गर प्रेगनेंट है और अभी जेल में बंद है इसी बात को मुद्धा बनाते होए कुछ लोगों ने प्रदान मंत्री नरंदर मोधी पर निसाना साध देते होए सूफरा जर्गर को रिहा करने की मांग की है वहीं जब एक ट्विटर यूजर ने जो की पेशे से एक महिला डॉक्टर है इन बातों का जवाब देते होए सूफरा पर निसाना साधा तो ट्विटर यूजर इस डॉक्टर को जमकर ट्रॉल करने में लगे हुए है दरसल डॉ ट्विटर यूजर द्वारा उनके खिलाब किये गए कुछ मैसेजिस के स्क्रिंशॉट शेयर किये हैं जिसमें कुछ लोग उन्हें गालिया दे रहे हैं साथ ही कुछ लोगों ने बेहद अबद्र सब्दों का योग किया है उतर प्रिदिश के मुरादाबाद में पाकिस्तान का जंडा फेराते हुए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे का मैसेज भेजने के अपरोप में दो लोगों को ग्रफतार किया है पुलिस प्रिवक्ता ने बताया कि वरिष्ट पुलिस अदिक्चक के मुवाइल नंबर पर पाक जिंदाबाद और पाकिस्तान का जंडा फेराते हुए मैसेज बेजने के आरोप में सौंबार को भोजबुर चेत्र के ताहा मदन निवासी मोहमद रफीक एहमद तथा गामा की खिलाब सिविल लाइन जोस्तित पुलिस थाने में मामला दर्ज किया गया और ने बताया कि उपनरक्षिक हरेंदर सिंग ने तहरीड में कहा है कि मुरादाबाद के वरिष्ट पुलिस अदिक्चक के सरकारी मुवाइल नंबर पर एक वर्ग विसेश की धार्मिक भावनाओं को आहात करने तता पाकिस्तान का जंडा फेराते हुए पाकिस्तान पर काफी वीड देखी गई जो की सौसल डिस्टेंसिंग का लंगन है सरकार के इस कदम की एंटर्टेंट्मेंट वर्ल्ड से जुड़े ज्यादातर लोगों ने मुखालफत की है खास तोरपर रामानंद सागर की रामायड के राम सीता और लक्षमण का रॉल प्ले करने वा की एंगंगन च्टत की रामाई।